Hello everyone, welcome back to my channel दोस्तों चलिए आज बात कर लेते हैं कि ये जो मेरा दोस्त है अभी आया हुए हैं तो ये बात कर लेते हैं बहुत सारे लोग जैसे ओमान अभी आने वाले हैं और जिनका काम होने वाला है तो अभी ओमान आने के लिए प्रोसेस क्या है मतलब जैसे गमका मेडिकल स हो जाएगा जो लोग आने वाले हैं वो लोग इदर उदर पुछते रहते हैं और कमेंट में ऐसे भी मेरे पास आते रहता है कि अमान आने के लिए क्या क्या चाहिए क्या क्रूनप करना एक नहीं कराना है मेडिकल का प्रोसेस क्या तो फारुक एकबर तुम बता दो ताकी जो लोग नए हैं या जो पुराने भी हैं जो आने वाले हैं उनको थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा तो उमान आने का प्रोसेस यह है कि सबसे पहले जब आपका काम होता है किसी एजेंट के थूरू या ऑफिस के थूरू तो आपको वो कहेंगे कि आप गमका मेडिकल कराई है तो गमका मेडिकल के लिए एक स्लीप करता है जो आपको जो कारता है जैंट वह एक हजार के करीब रूपया लेता है अगर आप फोन पर चलाते हैं तो आप उसको यूटूब में देख सकते हैं कि कैसे कारते हैं उसको सीख के और फिर आप ऑन-lai-बैमेंट कर सकते हैं तो तो यह आपके उपर है कि अगर आप काट सकते हैं तो खुद से भी काट लें नहीं तो आप एजेंट से भी करा सकते हैं उसके बाद आपको एक यह पूरे इंडिया में हर जगह नहीं होता है जो बड़े-बड़े शहर है वहां का यह option आता है जैसे कि मुंबई, कुलकाता, ल पांब नहीं हो नहीं नहीं है तो यहां पर आपको देना पड़ता है लोकेशन देना पड़ता है वह का लेकर आपको यह आपको परशने को जाना है अपने फोटो लेकर सात में जाईए और आपका जो कुरोना एक सट की है वो ले कर जाईये पासपोर्ट अप मस्क लेकर जाईय्हे मैं छोड़ दिया था पासपोर्ट अपने ही लेकर जाएंगे तो आपका मेडिकल गरे वह या लिये वो लोग ले कि बहुत मैं रिक्वेस्ट किया और छोड़ दिया था मुझे लगा कि उसका क्या जरूरत है लेकिन उसका जरूरत है आप अरीजिनल ले जाईए मैं उसका कॉपी ले गया था लेकिन उसके नहीं वो लोग उस पर लिख दिये थे कि आप अगर रिसीविंग डेट पे आएंग रजग जाता है अब हम विजा सेट सालक अधोशं का अलग-अलग कंपटनी में थायम हो सकता है क्योंकि वो जयादा zob सकता है काम होने के बार तो COM PANY俺 आपको कमपणी वह संब और EL है। जैसे एयरपोड पर बॉक्या करूप में डियंघको अब शाड़े लाइड़ तो बहुत सारे ओफिस वाले हैं आपको कहेंगे कि आर्टी पीसिया टेस्ट करा लो उसका जाकर एक हजार रुपया जमा कर देना और जिस मेडिकल में मैं लीक कर दे रहा हूं उसी में जाए क्योंकि वहां से उनको कमिशन मिलता है ठीक है तो वह आदमी को भाई कराना पड़ कि आने के लिए तो वहां तो आर्टी पीसियार की जरूवत नहीं थी लेकिन कैसे तुम्हारा पड़ गया मैं भी मेरे दिमाग माय कि हां ये बात सही हो सकता है मेरा क्यों जरूवत पढ़ रहा है वो लो क्यों मांग रहा है मतलब मैं दो आदमीगटी कराया था एक ट्रेव कराए तो मैंने भी फोशा कि यह ponieważ है है तो मैणे गुगल से जिनटीट का मेरा टाव अधाल में इंड्यू कश्टमर केर नंबर नबर निकाला कुगल मैं जब ऑफ पहले तो पर से कि अब वह पूздक हो बोल रहे हैं प्याश्यों प्युकिगत तो वश्ञारूं उसके साथ साथ बोल रहा था तीर एक बार option आये कि क्या आप हमारे कर्श्टमर केर से से बात करना चाहते हैं तो हां बोलिये ऐसे तो मैंने हां बोला तो फिर आपने अपने आपको लग गया तो मैं उनसे किलियर किया कि भाई मेरा आटी पीसिया टेस्ट जरूरी है कि नहीं उमान जाने के लिए तो वह बोला कि आप इंटरनेशनल फ्लाइट कर रहे हैं या नेशनल फ्लाइट कर रहे हैं मैंने बोला इंटरनेशनली है उमान के लिए तो बोला कि रुकिया सर में चेक कर लेता हूं और चेक किया तो बोला नहीं ना वेक्शीन का जो वो स्लीप होता है ना उसकी जरूरत है और ना आर्टी-पी-सी-ार की जरूरत है तो अगर आपको भी अगर एजेंट कहता है कि आर्टी-पी-सी-ार का टेस्ट करा लो ले जाओ वहार एरपोर्ट पे लएगा अमान के लिए तो आप नहीं कराएं क्योंकि वो लोग अपना कमिशन के लिए कहता है इसका कोई जरूरत नहीं है अगर आप वीडियो बाद में देख रहे हैं तो आप पता कर लिए तो फिलाल बस इतना ही चाहिए गाम का मेडिकल का प्रोसेस हो गया और यहां आने के लिए उनली पासप लिए तो चीज़ जाई है और कुछ नहीं जाई है बाद हो